दोस्तों, बड़ी तरक्की आप लोगों के हाथ लगने वाली है। आज की इस वीडियो को बिल्कुल भी नजर उदास करने की गलती ना करें। एक बड़ी घटना आप लोगों के सामने होने वाली है, इसलिए हाथ जोड़कर निवेदन है, आज की जानकारी को शुरू से लेकर अंत तक देखें। यह दस दोनों का समय आपके लिए बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण रहने वाला है। दिनों के अंदर आपको भगवान सूर्यदेव के आशीर्वाद से अनेकों प्रकार के लाभ, धन्यवाद, बड़ी बड़ी सफलताएं, कामयाब, यूं कहें कि सफलता के झंडे गाड़ने वाले हैं। बहुत बड़ी खुशखबरी आपको मिलने वाली है। तो दोस्तों, कौन कौन सी बड़ी खुशखबरी है, किस प्रकार इन ग्यारह दिनों का समय रहेगा, भगवान सूर्यदेव की कृपा से वीडियो में वही जाएंगे। बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो है, आपकी जानकारी के लिए बता दें, आज केवल नसीब वाला ही इस वीडियो को देख पाएगा। बहुत सौभाग्यशाली होगा जो आज के वीडियो को पूरा देखेगा, ये समझ ले बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो है। और साथ ही साथ वीडियो में हम आपको बड़ी खुशखबरी के बारे में तो बताएंगे ही बताएंगे दोस्तों, साथ ही साथ कुछ जरूरी सावधानियों के बारे में बताएंगे, कुछ महत्वपूर्ण जरूरी बातों के बारे में बताएंगे जो कि आपको इन ग्यारह दिनों के अंदर ध्यान में रखनी होंगी, तभी आपको इन ग्यारह दिनों का लाभ मिलेगा, अन्यथा कोई लाभ आपको नहीं मिलेगा। यस यस यस, तो वीडियो पूरे ही देखें, कुछ जरूरी बातें भी इस वीडियो में बताएंगे खुशखबरियों के साथ साथ। तो दोस्तों वीडियो शुरू करें। सबसे पहले तो आप लोगों से रिक्वेस्ट करते हैं, भगवान सूर्यदेव के सच्चे बात, भगवान सूर्यदेव का नाम लेकर वीडियो को लाइक करें सबसे पहले, और सच्चे दिल से कमेंट्स बॉक्स में जय सूर्यदेव अवश्य रखें, जिससे भगवान सूर्यदेव का आशीर्वाद आपको प्राप्त हो सके। आपके घर परिवार के ऊपर वाण सूर्यदेव के सदैव कृपा बरसे। तो चलिए दोस्तों, समय न गवाते हुए बात करते हैं, किस प्रकार रहेगा इस संबंधी, मतलब कि इन इस समय में आप निवेश संबंधी जो भी योजनाएं बना रहे हैं उन पर ध्यान आप केंद्रित रखें। कहीं भी निवेश करना चाहते हैं, अत्यंत लाभप्रद समय है, लाभ मिलेगा आपको। इस समय का सदियों उपयोग करें, बहुत ही अच्छा समय रहने वाला है आपके लिए। साथ ही साथ किसी संतान की भी इनकम होने से घर में खुशी का वातावरण रहेगा। इस समय संतान की तरफ से आपको कोई सुख मिल सकता है, उनके करियर संबंधी कोई खुशखबरी आपको मिल सकती है, या मैं नौकरी करते हैं तो नौकरी संबंधित कोई खुशखबरी आपको मिल सकती है, पढ़ाई से संबंधित कोई खुशखबरी मिल सकती है आपको। संतान पक्ष से खुशखबरी आपको इस समय में मिलेंगे। और आपको यह भी बता दें कि इस समय घर परिवार में विवाह या फिर सगाई संबंधी मांगलिक कार्यों की रूपरेखा भी बनेगी इस समय, और या वैसा में होगा जब आप अपना नया वाहन या फिर मकान खरीद सकते हैं, प्रॉपर्टी खरीद सकते हैं। इसमें भी आपको लाभ पहुंच सकता है, यह भी इच्छा आपकी पूर्ण हो सकती है। और जो पिछले कुछ समय से रुके हुए कार्य थे वे भी आपके पूर्ण होने वाले हैं इस समय में।
और साथ ही साथ आपको यह भी बता दे कि इस समय में आपकी तरक्की देख, आपको सफलताओं की तरफ जाता देख, जो आपके दुश्मन हैं वे भी आपसे जलेंगे, लेकिन उन दुश्मनों का कोई भी दुष्प्रभाव आपके ऊपर नहीं पड़ने वाला, बेझिझक आगे बढ़े। और साथ ही साथ इस समय में आप जितना संभव हो सके गरीब और जरूरतमंद लोगों की भी मदद करें। जितना आपसे बने कुछ ना कुछ तो जरूर करें। आप अन्न धन वस्त्र कुछ भी बने, जो भी बने, और आपको बताना चाहेंगे यह वह समय होगा। इस समय आप सब काम योजनाबद्ध तरीके से करेंगे और आपको अवश्य ही सफलता मिलेंगे। किसी सहारे ने कार्य की वजह से समाज में आपका मान सम्मान मिलेगा। कोई ऐसा कार्य आप करेंगे जिससे मान सम्मान में आपकी बहुत प्रशंसा होगी। युवा वर्ग बहुत समय से अपने करियर को लेकर संघर्षरत थी, उन्हें भी कोई बड़ी खुशखबरी प्राप्त हो सकती है। नौकरी से संबंधित या पढ़ाई से संबंधित, और साथ ही साथ जो लोग बेरोजगार हैं उनके लिए भी रोजगार प्राप्ति के कुछ अवसर इनको प्राप्त हो सकते हैं। जो भी अवसर मिले हाथ से नहीं जाने देना है। आपको दृढ़ निश्चय से आपको आगे बढ़ना है, सफलता अवश्य मिलेंगे। और आपको बताना चाहेंगे कि इस समय आप अपने कार्य को, जो भी कार्य करें, सीक्रेट अपने तक ही सीमित रखें। दोस्तों, गुप्त तरीके से ही कोई भी कार्य करें, किसी के सामने जाहिर ना करें कि आप यह करना चाहते हैं, वह करना चाहते हैं, अन्यथा आपको कोई लाभ नहीं मिलेगा। समय तो आपके लिए अच्छा है, लेकिन बिना किसी को कुछ बताएं चुपचाप तरीके से शुरू करें। इसको मतलब कि किसी को नहीं बताना कि आप यह करने वाले हैं, नहीं तो वे आपके सीक्रेट्स लीक हो सकते हैं और कोई इसका फायदा उठा सकता है। बहुत ही अच्छा समय रहेगा। वैसे तो जो भी कार्य करेंगे सफलता आपको मिलेंगे ही मिलेंगे, किसी की कोई आवश्यकता नहीं है। आप अपने आप ही आगे बढ़े, सफलता आपके कदम चूमेगी। इस समय में सफलता के झंडे गाड़ने वाले हैं। और साथ ही साथ आपको यह भी बता दें, हमने पहले भी आपको आगाह किया है कि कोई भी कोई भी काम करें या बहुत मन में सरलता का भाव रखें, प्रशंसा का भाव रखें, क्रोधित ना हो आप, अन्यथा यही आपके विनाश का कारण बन जाएगा। क्रोधित नहीं होना है, वाणी पे मधुरता बनाकर रखनी है। सफलता आपको जरूर मिलेंगे, नहीं तो यह आपका गलत व्यवहार आपके बने बनाए कामों को बिगाड़ देता है। यही आपकी कमजोरी है। इस बात पर आप जरूर ध्यान केंद्रित रखें कि गलत वाणी नहीं बोल रही है आपको। और आपको साथ ही साथ यह भी बताना चाहेंगे कि यदि आप किसी को पैसा देते हैं इस समय तो पैसे का लेन देन करते समय सावधानी आपको बरतनी जरूरी है। क्या कि यह निश्चित कर ले कि यह पैसा आपको कब मिलने वाला है। वैसे तो कोशिश करें कि आप किसी को पैसा उधार ना ही दे तो अच्छा रहेगा। कोई ऐसी मजबूरी पड़ जाए कि देना पड़े वो अलग बात है, लेकिन कोशिश करें कि ना ही दे तो अच्छा रहेगा। नेता आपका पैसा फंस सकता है, बहुत सोच समझकर करें। और सबसे बड़ी बात आपको यह बता दे, घर के बड़े बुजुर्गों की सेवा संबंधित कोई भी आप अवहेलना ना करें। उनकी सेवा के प्रति बड़े बुजुर्गों की सेवा का भाव मन में जरूर रखें। उनकी अवहेलना ना करें। अपनी जिद्दी शोएब को लचीला बनाएं, लाभ मिलेगा आपको। और साथ ही साथ बताना चाहेंगे प्रेम संबंधी बातों को तो दोस्तों अविवाहितों के लिए इस समय मनो अनुकूल रिश्ता आने की भी संभावना है, जिससे मन प्रसन्न रहेगा। प्रेम संबंधों में भी प्रगाढ़ता बनेगी, बहुत अच्छा समय रहेगा। यदि पति पत्नी के बीच कोई नोकझोंक चल रही है तो वह अल्प प्रयास से ही दूर हो जाएगी। प्रेम संबंधों में पुनः मधुरता लौटेगी। और आपको यह भी बताना चाहेंगे, बहुत ज्यादा डिसिप्लिन होना जीवन साथी के साथ कुछ तकरार उत्पन्न कर सकता है। माहौल खुशनुमा बनाने के लिए कुछ मनोरंजन उपहार देने संबंधी कार्यक्रम बनाएं। इससे प्रेम संबंधों में आएगी और दाम्पत्य जीवन में आपके मधुरता बनी रहेंगी और घर परिवार में भी खुशियों का माहौल रहेगा। और साथ ही साथ आपके करियर संबंधी, व्यापार बिजनेस संबंधी चर्चाओं पर बात करें तो दोस्तों आपको बताना चाहेंगे कि लोग जो लोग नौकरी करते हैं तो नौकरी पर करते समय उनको कुछ सावधानियां बरतनी होंगी कि कोई आपके सहयोगी आपको क्षति भी पहुंचा सकते हैं। इस समय आपका कोई सीक्रेट्स लीक कर कर इधर उधर कर सकते हैं, जिससे कि आपको नीचा देखना पड़ेगा, अपमानित होना पड़े तो सावधान आपको रहना है। बस रखते आप नौकरी पेशा व्यक्ति अपने काम में ज्यादा से ज्यादा ध्यान देने की आवश्यकता है। आपका काम पर ध्यान ज्यादा दे, आप किसी के बहकावे में नहीं आना है आपको। और आपको बताना चाहेंगे नौकरी संबंधित कार्यों में भी स्थिरता आएगी। इस समय तरक्की के भी योग आपके लिए बनेंगे। समय अत्यंत महत्वपूर्ण है। जो लोग सरकारी नौकरी करते हैं, यदि मैं चाहते स्थान परिवर्तन हो जहां वह चाहते हैं तो उसमें भी कामयाबी मिल सकती है। बस रखते आपको प्रयासरत रहना है। और यदि आपका कोई व्यापार बिजनेस है तो दोस्तों उसमें आपको अपार सफलताएं मिलने वाली हैं। कोई बड़ा ऑर्डर आपको इस समय मिल सकता है। मन मुताबिक आपके परिणाम आपके सामने आने वाले इस समय में अत्यंत लाभकारी समय रहेगा आप लोगों के लिए। और साथ ही साथ यह भी बताना चाहेंगे कि जो आपके कार्यस्थल पर सहकर्मियों कर्मचारी हैं उस पर भरोसा ना कर सभी गतिविधियों पर पैनी नजर आपको रखनी है और निर्णय भी आपको स्वयं लेने हैं। किसी अनुभवी व्यक्ति का मार्गदर्शन में सलाह आपके लिए इस समय उपयोगी साबित होगी। वाहन तथा शेयर्स संबंधित कार्यों में भी आपको इस समय सफलता मिलने वाली है। बहुत अच्छा समय है। कर क्षेत्र में अपनी वर्तमान गतिविधियों पर आपको ध्यान केंद्रित रखना है। घर परिवार की बातों को छोड़कर आपको अपने कार्यस्थल में ध्यान केंद्रित करना है, तभी आपको आपके कार्य में सफलता मिल सकती है, अन्यथा आपको कोई सफलता नहीं मिलेंगे। मतलब जहां ध्यान केंद्रित रखना है वहीं आपको ध्यान केंद्रित रखना है। नाना प्रकार की बातों को दिमाग में ना लाएं आप, अन्यथा जो काम कर रहे हैं वे भी नहीं बनेगा आपका। जो काम करें उसी पर ही ध्यान केंद्रित करके करें और गलत संगति का आप साथ छोड़ दें। जैसे कि हमने पिछले कुछ वीडियो में भी बताया है, यदि आपकी गलत संगति है उसका साथ छोड़ना आपके लिए अत्यंत महत्वपूर्ण है, जब ही आप अपने भविष्य में आगे बढ़ सकते हैं।
गलत खान पान का सेवन करने से आपको बचना है और स्वास्थ्य संबंधित चर्चाओं पर बात करें तो दोस्तों स्वास्थ्य आपका ठीक रहेगा, परंतु बदलते मौसम की वजह से कोई आपको एलर्जी जैसी दिक्कत महसूस हो सकती है, इसलिए आप अपने खान पान के प्रति ध्यान रखें, तनाव मुक्त रहे, नियंत्रण योग प्राणायाम का सहारा रहे, आयुर्वेदिक चीजों का सेवन करें, आपको लाभ लगेगा। धन्यवाद।